आप सबको मेरा नमस्कार। आज हम बनाने जा रहे हैं भरवा करेले की रेसिपी। ज़्यादातर लोग भरवा करेले खाना बहुत पसंद करते हैं। मैं भरवा करेले थोड़े ज़्यादा ही बनाती हूँ क्योंकि मेरी जॉइंट फैमिली है और सभी को ये बहुत पसंद आते हैं। मैंने करेलों को धोकर इनके अंदर का गुदा निकाल लिया है और ऊपर से भी करेले को छील लिया है। करेले को छीलने से ये फ़ायदा होता है कि एक तो इसकी परत पतली हो जाती है, ऊपर से इसका छिलका हम मसाले में भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इन्हीं छिलकों और अनिल के बल्ब से ही हम मसाला बनाएंगे। मैं इसके अंदर के बीज और ऊपर के छिलके वेस्ट नहीं करती, क्यों इसमें ही मैं मसाला, प्याज वगैरह मिला के पीसूँगी। करेला हमारे शरीर के लिए बहुत ही अच्छा होता है। ये त्वचा रोगों के लिए अच्छा होता है, जोड़ों के दर्द, पथरी, उल्टी दस्त, ब्लड शुगर को कंट्रोल रखता है, हार्ट को मजबूत रखता है, इम्यूनिटी सिस्टम अच्छा करता है। मैंने सारे करेले छील लिए हैं। अब हम लेंगे पाँच से छः प्याज, हरी मिर्च, अदरक का पीस, लहसुन की कलियाँ। आप नहीं लेना चाहते तो लहसुन अवॉइड भी कर सकते हैं, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अब हम प्याज को काट लेंगे। ये देखिए, ना ज़्यादा मोटी ना ज़्यादा पतली, क्योंकि ये सारा मसाला हमें चॉप करना है। आप चाहे तो सिलवट्टे का भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि इस मसाले को थोड़ा सा दरदरा ही पीसना होता है, बिल्कुल घोटना नहीं होता है। हमारी मम्मी, दादी, नानी, ताई जी, चाची जी सभी इनमें पीसती थी। मैं ज़्यादातर चॉपर यूज करती हूँ क्योंकि ये आसानी से मार्केट में मिल जाता है और मैं पहले से इसे इस्तेमाल करती आ रही हूँ। आप इसे थोड़ा सावधानी से ही चलाएं, इसमें हाथ कटने का भी डर रहता है। मुझे आदत है इसलिए मैं इसी में मसाला पीसती हूँ। इससे ना ज़्यादा पतला पीसता है ना ज़्यादा ही मोटा। आप इसमें चम्मच से इसको प्रेस कर सकते हैं या फिर थोड़ा रुक के हाथ से भी। ऐसे ही करके हम थोड़ा-थोड़ा मसाला इसमें पीस लेंगे। हमारा मसाला ना ज़्यादा बारीक होना चाहिए और ना ही ज़्यादा मोटा। ये देखिए, ये बिल्कुल ठीक है। आजकल के बच्चों को बाहर का खाना बहुत पसंद होता है, लेकिन आप अगर इस तरीके से करेले की रेसिपी बनाएंगे तो बच्चों को ये बहुत पसंद आएगी। आप बाहर का जितना भी खा लें, लेकिन जो स्वाद घर के खाने में आता है वो कहीं भी नहीं मिलेगा। बाहर का हम ज़्यादा दिनों तक नहीं खा सकते और घर का खाना तो हम तीन चार टाइम भी आराम से खाते हैं। ना पेट ख़राब होता है और ना ही बदहजमी। अब हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। ये वही मसाला है जो हम अचार में यूज़ करते हैं। हम लेंगे एक चम्मच करीब अमचूर और एक चम्मच गरम मसाला, और इसके बाद हम लेंगे ये मिक्स मसाले जो हम अचार में डालते हैं। ये मसाला आप अलग से भी तैयार कर सकते हैं। इसमें सौंफ, जीरा, कलौंजी, मेथी दाना, सरसों, राई, इन सबको मैंने मिक्स कर लिया है। और जीरा भी हमें थोड़ा ज़्यादा लेना है। जीरा और सौंफ हमें और मसालों से थोड़ा ज़्यादा ही लेना है।
अब हम एक कढ़ाई में डेढ़ चमचा ऑयल लेंगे। मैंने मस्टर्ड ऑयल यूज़ किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। आपको जो पसंद है आप इसमें बना सकते हैं। जब ये हमारा तेल पक जाए तो इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सौंफ से थोड़ा मीठापन अच्छा आता है, इसलिए मैंने सौंफ और अमचूर से खट्टापन ज़्यादा आता है, इसलिए मैंने अमचूर भी इसमें डाला है। ये हम इस मसाले को इसमें डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। और अब हम जो हमने मसाला चॉप किया हुआ था उसको इसमें मिक्स करेंगे और अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे। इसे हम मध्यम गैस पर ही लगातार चलाते रहेंगे। पाँच से सात मिनट तक आप इसको चलाते रहिए, जिससे कि ये अच्छी तरह से मिक्स भी हो जाए और भुन भी जाए। अब हम इसमें अपने बाकी के मसाले ऐड करेंगे। और हाँ, अगर आपको लीवर से संबंधित कोई समस्या है तो इसका सेवन आप ज़्यादा ना करें, क्योंकि करेले भी कभी-कभी नुकसान कर जाते हैं। भरवा करेले जल्दी से ख़राब नहीं होते हैं, इसलिए हम इसे दो तीन दिन तक आराम से खा सकते हैं और स्टोर भी करके रख सकते हैं। अब हमारा मसाला हल्का हल्का ब्राउन हो गया है, ये भुन भी गया है। ये देखिए, एकदम अच्छी खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा ही चम्मच हल्दी पाउडर। इसमें मिक्स करेंगे। अब हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और जो हमारे पास अमचूर रखा हुआ था वो भी हम दोनों मसाले इसमें डाल देंगे। ये मसाला हमें चलाते हुए अच्छी तरह से भूनना है और इसको सही से हमें मिक्स कर लेना। ये देखिए, इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। इस मसाले को हमें पाँच से सात मिनट तक अच्छी तरह से मिक्स करना है और हमें ये चलाते ही रहना है। हम इस मसाले को अच्छी तरह से भून लेंगे और इसको चलाते ही रहेंगे, जिससे कि ये सही से मिक्स हो जाए। ये देखिए, हमारा मसाला अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो गया है। हम इस मसाले को भी रोटी के साथ खा सकते हैं, क्योंकि ये बच्चों को भी बहुत पसंद होता है। अब इसे मैंने आधा एक मिनट के लिए ढककर रख दिया है। इससे हमारा मसाला और अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और पक जाएगा। वैसे तो करेला खाने में कड़वा लगता है, लेकिन आप इस तरीके से पकाएंगे तो ये कड़वा नहीं लगेगा और इसका टेस्ट भी अच्छा बनेगा। अब हमारा मसाला बनकर बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे।
आप इसमें बड़ी बाउल या प्लेट का भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, अब हम इसको एक बर्तन में डाल लेंगे। मैंने ये एक बाउल में डाल लिया है। अब हम इस मसाले को करेले के अंदर भरेंगे। ये आप हाथ से भी भर सकते हैं और चम्मच से भी भर सकते हैं। जो तरीका आपको आसान लगे आप उसी तरीके से करिए। मैंने वाइट कलर का धागा लिया है इसको बांधने के लिए, क्योंकि अगर हम इसको ऐसे ही तलेंगे तो इसमें से सारा मसाला तेल में बाहर निकल जाएगा। ये देखिए, अब हमारा करेला अच्छी तरह से भर गया है। इसमें हमें वाइट कलर का ही धागा यूज़ करना चाहिए, क्योंकि दूसरे धागे का रंग भी उतर सकता है। अगर आपके पास पक्के रंग वाला धागा है तो आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो इसमें टूथपिक भी यूज़ कर सकते हैं। बहुत से लोग इसमें टूथपिक यूज़ करते हैं, लेकिन मैंने धागा इसमें यूज़ किया है क्योंकि टूथपिक निकल सकती है। धागे से अच्छी तरह से ये बंध जाता है और मसाला भी बाहर नहीं निकलता। ये देखिए, मैंने अपने सारे करेलों पर सही से धागा लपेट लिया है। अब हमारे करेले जो हैं तलने के लिए तैयार हो गए हैं। अब हम चढ़ाएंगे एक कढ़ाई में तेल। तेल हमें थोड़ा ज़्यादा ही लेना है जिससे ये अच्छी तरह से तल जाए। ये देखिए, मैंने इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा ही लिया है क्योंकि कम तेल में करेले सही से नहीं तले जाते, इसलिए थोड़े ज़्यादा में अच्छी तरह से तल जाते हैं। हम अच्छी तरह से कढ़ाई में तेल को गरम कर ले गए। अब हम एक एक करके इसमें करेले छोड़ेंगे। ये काम अब ज़रा थोड़ा आराम से करना क्योंकि इसमें गरम तेल की छींट पड़ने का भी डर रहता है। ये मैंने सारे करेले एक एक कर कर इसमें तलने के लिए छोड़ दिए हैं। हमें करेलों को थोड़ी थोड़ी देर बाद चेक करते रहना है। इसको हम इधर उधर पलटते रहेंगे। हमें करेले जब तक तलने हैं जब तक ये हल्के ब्राउन ना हो जाएं, और ये हमें चारों तरफ से ही तलने पड़ेंगे। इसको मैंने दो तीन मिनट के लिए ढक दिया है जिससे कि इसका छिलका अच्छी तरह से गल जाए। अब हम इसको पलट कर देखेंगे। दूसरी साइड से हमारा करेला पक गया है, ये देखिए। अब हम इनको सारे करेलों को पलट लेंगे और हर दो तीन मिनट में इनको चेक करते रहेंगे कहीं हमारे करेले जल ना जाएं।
इन्हें हम धीमी या मीडियम आंच पे ही तलेंगे। और हाँ, आपके पास अगर अचार वाला मसाला नहीं है, कलौंजी, सौंफ, सरसों, राई, तो आप सिर्फ सौंफ से और जीरे से भी काम चला सकते हैं। ये तब भी टेस्टी ही लगेंगे। ये देखिए हमारे करेले हल्के हल्के ब्राउन हो गए हैं और ये अब बनकर तैयार हो गए हैं। हमें इन्हें लगातार थोड़ा सा पलटते रहना है। ये देखिए हमारे करेले एकदम क्रिस्पी और एकदम ब्राउन हो गए हैं। अब हमारे करेले अच्छी तरह से भुन गए हैं। अब हमारे करेले सही से ब्राउन भी हो गए हैं और अच्छी सी खुशबू भी आने लग गई है। इसके बाद हम एक एक करके इन करेलों को निचोड़कर अलग से बाउल में निकाल लेंगे। मेरा थोड़ा सा मसाला पहले का रखा हुआ था भुना हुआ, मैं उसी बाउल में इन करेलों को निकालूंगी। ये हमने गैस बंद कर दी। अब हम इनको आराम से निकालेंगे। ये बहुत ऑयली होते हैं, इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा लगता है, इसलिए हम अच्छी तरह से निचोड़ के अलग से इन करेलों को निकाल लेंगे। और जो मसाला हमने हमारा बचा हुआ था भुना हुआ, उसी मसाले में इन करेलों को भी हम मिक्स कर देंगे, क्योंकि मसाला इसका बहुत टेस्टी लगता है। बच्चों को करेले कड़वे लगते हैं, इसलिए इस मसाले से बच्चे रोटी खा लेते हैं।
हमने कढ़ाई का तेल अलग रख दिया है और ये है हमारे भरवा करेले। जब आप इन्हें खाएँ तो इनका धागा निकाल दीजिए और इनको आराम से खाइए।
ये हो गए हमारे भरवा करेले बनकर तैयार। आप भी खाइए और मेहमानों को भी खिलाइए। आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। धन्यवाद।